बढ़ते ठंड ने Bihar में बदला है स्कूल का समय। बढ़ते ठंड को लेकर Bihar में समय, स्कूल के समय में परिवर्तन कर दिया गया है। Bihar के पटना पटना जिले में स्कूल खुलने और बंद होने के समय में परिवर्तन किया गया है। अब जिलाधिकारी पटना के द्वारा निर्गत किए गए आदेश में कहा गया है कि अब स्कूल इतने समय से इतने समय तक ही संचालित होंगे, यानी कि बच्चों के लिए शैक्षणिक कार्य के लिए खास दिशा निर्देश बनाया दिया गया है आदेश। इस आदेश में बिल्कुल ठंड को देखते हुए आदेश पारित किया गया है। ठंड हुई तेज, कल से सुबह नौ बजे से शाम तीन बजे तक ही बच्चों के लिए शैक्षणिक कार्य करने का आदेश जिला पदाधिकारी के द्वारा आज अभी अभी जारी किया गया है। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को Subscribe अब तक नहीं किए होंगे तो चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा। देखिए, बढ़ते ठंड, जैसा कि पछुआ हवा के चलने से कनकनी बढ़ गई है और Bihar में लोगों को काफी परेशानी झेलनी पड़ रही है। यहाँ बच्चों को बचाने के लिए, बच्चों को स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए पटना जिलाधिकारी ने खास आदेश दिया है। पटना में ठंड के कारण स्कूलों का समय बदल दिया गया है। अब सुबह नौ बजे के पहले और शाम को साढ़े साढ़े तीन बजे के बाद, यानी तीन बजे के बाद में पढ़ाई नहीं होगी। पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने स्कूलों को आदेश जारी किया है कि मनमानी कर, यह आदेश जारी किया है, मनमानी करने वाले स्कूल व शिक्षण संस्थानों पर अब कार्रवाई की जाएगी। ठंड को लेकर किसी भी स्थिति में स्कूल निर्धारित समय से पहले और बाद में नहीं चलेगा। आपको बता दें कि अब जिले के सभी स्कूल सुबह नौ बजे से शाम तीन बजे के बाद संचालित नहीं होंगे, यानी कि कक्षाओं का शैक्षणिक गतिविधि पर ध्यान दिया जाएगा। आपको बता दें कि पटना डीएम का कहना है कि जिले में गिरते तापमान और विशेष रूप से सुबह के समय अधिक ठंड के कारण बच्चों के स्वास्थ्य और उनके जीवन पर पड़ने वाले प्रतिकूल प्रभाव की संभावना को देखते हुए ऐसा आदेश जारी किया गया है। प्रशासन के अनुसार यह आदेश 21 दिसंबर से अगले आदेश तक प्रभावी रहेगा। डीएम द्वारा जिला शिक्षा पदाधिकारी, सभी अनुमंडल पदाधिकारी, सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, सभी थानाध्यक्ष को इस आदेश का पालन सुनिश्चित करने का सख्त निर्देश दिया गया है। हम आपको बता दें कि यह आदेश आज 20 दिसंबर को पारित किया गया है, बताया गया है, यानी कि तीन बज नौ बजे से तीन बजे तक ही स्कूल संचालन की बातें की गई है। यानी बढ़ते ठंड को देखते हुए सुबह नौ बजे से तीन बजे तक ही स्कूल संचालन की बातें की गई है। यह आदेश दिया गया है और कहा गया इसके देख अन्य जिलों में से भी प्राप्त सूचना के अनुसार जहानाबाद जिले की बात करें तो जहानाबाद जिले में शीतलहर और बढ़ते ठंड को देखते हुए सभी प्रकार के सरकारी और गैर सरकारी और सभी शिक्षण संस्थान को 21 दिसंबर 2021 से अगले आदेश तक प्रातः 9 बजे से 3 बजे तक संचालित करने की आदेश दिया गया है। यानी कि पटना के साथ जहानाबाद से भी यह खबर निकलकर सामने आई है और अन्य जिलों से भी खबर प्राप्त हो रही है कि स्कूलों के समय में परिवर्तन करने के लिए प्रयास जारी है। तो आप हमारे साथ बने रहिए। जैसे ही अन्य जिलों के लिए बातें आती है तो आपको बताएंगे, क्लियर कर देते हैं कि पटना और जहानाबाद में 9 बजे से 3 बजे तक ही स्कूलों में शैक्षणिक कार्य संचालित करने का आदेश जिला पदाधिकारी के द्वारा दिया गया है। पटना और जहानाबाद अन्य जिलों के लिए खबर जानने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए Magadh Samvaad. फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।